गंगानगर के अनूपगढ़ में A1TV की टीम ने सामाजिक सरोकार निभाते हुए 10 माह से पेंशन के लिए भटक रही बुजुर्ग महिला को राहत प्रदान की। बुजुर्ग महिला 10 महीने से वृद्धावस्था पेंशन के लिए बैंक के चक्कर लगा रही थी। परेशान महिला ने समस्या को A1TV की टीम को अवगत कराया तो A1TV की टीम ने मामले की गंभीरता को देखते हुए महिला के साथ जाकर बैंक प्रबंधन से बात की। बैंक प्रबंधन ने तुरंत प्रभाव से 10 महीने का पेंशन महिला को दिया और भुगतान मिलने पर महिला ने A1TV का आभार भी व्यक्त किया।
द्वारा वृद्धावस्था पेंशन चल जारी की गई है और इस योजना का जो वरिष्ठ नागरिक है वो भरपूर फायदा भी ले रहे हैं, लेकिन कुछ जो बैंक प्रबंधन है वो बेवजह जो है वरिष्ठ नागरिकों को परेशान कर रहे हैं। हमारे साथ जो है बुजुर्ग माता के परिजन आइए इनसे जानते हैं। सर, क्या मामला पूरा बताना।
सर, आज से दस महीने हो गए मेरी दादी जी रोज वृद्धावस्था पेंशन लेने के लिए बैंक के चक्कर निकाल रही थी, तो इसलिए दस महीनों से ये संतुष्टिपूर्वक जवाब नहीं दे रहे थे और रोज उन्हें यह कह के मना करके निकाल देते थे कि अभी तक आई नहीं पेंशन या ये और कुछ बोल के। ये एटीएम से निकालो, पहले एटीएम से निकाल लेते थे, उसके बाद एटीएम नए आना नए आए जब तो मेरी दादी अनपढ़ है, उसके कारण वो ओटीपी जनरेट नहीं कर सके, तो इसलिए उन्होंने दस महीने से ये पासबुक पर पैसे नहीं निकाल के दे रहे थे। उसके बाद जब हमारी मेरी दादी जी ने A1TV की टीम को अवगत करवाया कि हमारी पेंशन दस महीने से नहीं आ रही है, तो A1TV ने हमारे साथ टीम की टीम ने हमारे साथ आकर बैंक से हमें मेरे दादी जी को पेंशन दिलाई। मेरे दादी जी बहुत।
वृद्ध माता जी है वो आपके सामने खड़ी है, ये थोड़ी भोली भाली है, कैमरे पे बोलने पे असमर्थ है। जैसे कि वृद्ध माता के परिजनों ने बताया कि पिछले दस महीने से जो माता जी यहाँ पे चक्कर लगा रही है, इनकी जो पेंशन आ रही है, बैंक प्रबंधन जो है इनको पेंशन नहीं दे रहा था। जैसे इनके कोई एटीएम नया आया चिप वाला, उनका ये माता जी अनपढ़ होने के कारण जो है पिन जनरेट नहीं कर पाई, इस वजह से जो बैंक प्रबंधन इनको जो है पेंशन इनकी नहीं दे रहा था, जिसके चलते माता जो है पास पड़ोस से उधारे पैसे पकड़ करके जो है अपना गुजारा कर रही थी। परेशान माता ने जब A1TV की टीम को समस्या से अवगत करवाया था, A1TV की टीम पहुंचने के बाद जो बैंक प्रबंधन ने माता जी को जो आठ हजार रुपये का भुगतान कर दिया और माता जी ने जो A1TV का आभार व्यक्त किया। कैमरामैन रवदीप के साथ Malkeet Singh, A1TV Anupgarh.
Dantaraamgarh में भी लॉकडाउन के कारण समस्त व्यापार।